हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस वीडियो में। तो आज हम Cutwork के साथ palazzo Pant का बिल्कुल नया डिज़ाइन बनाने जा रहे हैं। ऐसा Cutwork का डिज़ाइन आपने पूरे यूट्यूब पे कहीं नहीं देखा होगा। तो चलिए हम अपने इस डिज़ाइन को बनाना शुरू करते हैं। तो ये मेरी palazzo Pant है, जिसे ऐसे मैंने ना उल्टा करके रख लिया है और नीचे से ना दो इंच ऊपर ना मैंने एक सीधा सीधा मार्क कर लिया है और दो इंच पे ना मैंने ये पेपर पेस्टिंग भी पेस्ट कर ली है। इस पे ये जो मैंने मार्क किए हैं ना, इसका भी मैं आपको बता देती हूँ। इस पे जो पहला मार्क है ना, वो आपको एक इंच पे करना है, ये देखिए। उसके बाद ना आपने दो दो इंच का गैप लेते हुए ऐसे मार्क कर लेने हैं, ऐसे। इनमें सारा गैप ना आपने बिल्कुल बराबर लेना है दो दो इंच का। और ये जो नीचे आप पट्टी देख रहे हो ना, ये भी मैंने सेम palazzo Pant वाले फैब्रिक से ही कट की है, ये देखिए। और ये ना, ये पट्टी मैंने ढाई इंच चौड़ी ली है, ये देखिए, ठीक है। और इस पर भी ना मैंने नीचे से आधा इंच ऊपर एक सीधा सीधा मार्क किया और उस पर ना ये दो दो इंच वाली मार्किंग कर ली। इसकी पहली मार्किंग भी हमें दो इंच पे ही करनी है, ये देखिए। उसके बाद फिर से ऐसे ही दो दो इंच का गैप लेते हुए मार्क कर लेने हैं। अगर हम ऐसे मार्किंग करेंगे ना तो ये वाला जो पैटर्न है ना, इसके बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा ऐसे, ये देखिए। ये इसका ना फोल्डिंग वाला पार्ट है, नीचे वाला, ठीक है। अब हमने ये जो मार्किंग की है ना, इसे हमने कट कर लेना है ये वाली मार्किंग तक। इधर वाली मार्किंग को भी हमने ना सिर्फ दो इंच वाली मार्किंग तक ही कट करना है, ऐसे। बहुत ही इजी टिप्स के साथ मैं आपको ये डिज़ाइन बनाना बता रही हूँ। मेरे ऐसे ही डिज़ाइंस देखने के लिए मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकॉन तो ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो इस तरफ के सारे कट्स हमने ऐसे लगा लिए हैं। अब हमने ना नीचे वाले पार्ट्स की भी मार्किंग को ना ऐसे कट कर लेना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे Facebook पेज पे नए हैं तो मेरे पेज को फॉलो कर लीजिए। मैं हर रोज़ एक नई वीडियो Facebook पे भी डालती हूँ। तो दोनों तरफ ना हमने अपनी मार्किंग को ऐसे कट कर लिया है। अब हमने ना इसे फोल्ड कर लेना है। ये जो कट्स हमने लगाए हैं ना, एक पीस को ऐसे उठाएंगे और दोनों तरफ से ना इसे ऐसे फोल्ड करते हुए इसका ट्रायंगल बना लेंगे ऐसे, और इसे ना प्रेस करके अच्छे से बिठा लेंगे। और इसके नीचे वाले पैटर्न के भी कट्स को भी ना हमने सेम फोल्ड करना है, ऐसे ही डबल फोल्ड करके इसके भी ट्रायंगल्स बना लेने हैं और इन्हें भी प्रेस कर लेना है अच्छे से। दोनों तरफ के ट्रायंगल्स ना हमें सेम ही बनाने हैं। ऐसे ही ना हमने सारे ट्रायंगल्स को फोल्ड करके ना इन्हें अच्छे से प्रेस कर लेना है। आप अगर थोड़ा सा पानी डाल के इसे प्रेस करेंगे ना, फिर ये ऐसे ही बैठ जाएंगे, खुलेंगे नहीं। तो अभी मैं आपको ना थोड़ा सा पानी डाल के ना इसे प्रेस करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए हमारे ये ट्रायंगल्स ऐसे रेडी हैं, ये खुल भी नहीं रहे। आपने इसी तरीके से ना सारे ट्रायंगल्स को फोल्ड करके रेडी कर लेना है।
तो ये नीचे Cutwork वाला पैटर्न ना हमने ऐसे प्रेस के साथ रेडी कर लिया है और इसके साथ मैचिंग ना मैंने सेम कुर्ती वाला ही फैब्रिक कट किया है, स्ट्राइप्स वाला। ये फैब्रिक ना मैंने पाँच इंच चौड़ा लिया है और लंबाई में अपनी palazzo Pant की मोहरी के जितना ही लिया है और इसकी उल्टी साइड पे ना ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है। अब हमने ना ये फोल्डिंग वाले पैटर्न को ऐसे सीधा करके ही रखना है और ये स्ट्राइप्स वाले फैब्रिक को भी इसके ऊपर ऐसे सीधा करके रखेंगे, बराबर रखेंगे और आधे इंच का मार्जिन लेते हुए सीधी सीधी सिलाई लगा लेंगे। तो ये वाली सिलाई हमने ऐसे लगा ली है। अब हमने ना नीचे फोल्डिंग वाले पैटर्न को ऐसे ऊपर की तरफ लेके आना है, इसके ऐसे ऐसे इसे ऊपर की तरफ लेके आएंगे और नीचे से ना इसे प्रेस कर लेंगे। यहाँ पे कोई भी सिलाई नहीं लगाएंगे और अपने ना बिल्कुल Cutwork के किनारे किनारे पे हम यहाँ पे सिलाई लगा लेंगे। अगर आप बिगनर्स हैं तो धीरे धीरे ना ऐसे Cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगाएं। तो ऐसे हमने अपने Cutwork के बिल्कुल किनारे किनारे पे सिलाई लगा ली है। अब हमने ना इसे अपनी पैंट के साथ स्टिच करना है। तो ये जो हमारी पैंट वाला पैटर्न था ना, इसे भी हमने ना ऐसे ट्रायंगल की शेप में फोल्ड करके ना प्रेस कर लिया था अच्छे से। अब हमने ना अपने पैंट वाले जो ट्रायंगल्स हैं ना, वो नीचे वाले पैटर्न के ना बिल्कुल सेंटर में लेके आने हैं, ऐसे ऐसे लेके आने हैं एक इंच के गैप के साथ। और यहाँ पे भी ना हमने बिल्कुल अपने Cutwork के किनारे किनारे पे सिलाई लगा लेनी है। ये सिलाई ना आप बिल्कुल धीरे धीरे लगाएं क्योंकि गैप हमारा ना बिल्कुल एक जैसा ही आना चाहिए, ये ध्यान में रखें आप। तो ये देखिए ऊपर वाले Cutwork के किनारे किनारे पे भी हमने ऐसे सिलाई लगा ली है और कितना यूनिक और डिफरेंट हमारा ये डिज़ाइन लग रहा है ना। तो चलिए अब हम इसे फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। तो फिटिंग की सिलाई भी हमने इसे ऐसे लगा ली है और हमारा ये डिज़ाइन ऐसे रेडी है। कितना सिंपल और ब्यूटीफुल लग रहा है ना ये डिज़ाइन। तो अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। पहनने के बाद हमारा ये palazzo Pant का डिज़ाइन कुछ ऐसे आ जाएगा। आप भी ये वाला डिज़ाइन अपनी palazzo Pant पे ज़रूर ट्राई करिएगा। डिज़ाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को Like और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिए, साथ में बेल आइकॉन तो ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए नेक्स्ट किसी और डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.